जिना किनौर के पूह उपमंडर के ग्याबुं में जखमी अवस्था में तेंद्वा का बच्चा मिला है हलांकि जखमी होने के कारण किसी पर हमला करने की सूरत में नहीं है बावजुद लोगों में डर बना हुआ है विर्वायत सुभा किसी ने ग्याबुंग खट के पास जखमी अवस्था में घायल तेंद्वे के बच्चे को देखा देखते ही देखते जखमी तेंद्वे को देखने के लिए लोगों की भीर लग गई पुर्वप्रधान हरीश नेगी ने लाइफ लेंज टीवी को इस बारे में सूचना दे जिसकी सूचना डीएफो की नौर को दे गई डीएफो ने कहा कि ग्याबुंग में जखमी हालत में मिला यहो तेंद्वा बिल्ली है यहो हमलावर नहीं होता है विभाग के आरों को ग्याबुंग भीजा गया है उपचा के बाद इसे शुम्ना भीजा जाएगा बता दे कि इससे पुर्व आठ दिसंबर के रात को भी ग्याबुंग सरी के पास तेंद्वा देखा गया था तब भी ग्रामीनों में दह्शत था पूल के किनारे में पूल में पढ़ते हुए शेर का बच्चा इंजड है क्यावं गाओं में पंचा से निचे शेर का बच्चा पढ़ते हुए पूल के अंदर चाहर उश्कलंग जाने के रास्ते में आपके विधान सबा इलाके में विकास के दावे और उन पर विपक्षियों का पलटवार शाथी इलाके के निश्पक्ष लोगों की निश्पक्ष राय भी हर हफ़ते केवल लाइट डाइमस टीवी पर आप भी अपने विधायक के कारेकाल पर टिपनी करना चाहे तो हमें भेज़े अपना वीडियो हुआ और किसे किया दर्किना जनता से कितना रहा सरोकार और क्या रही विकास के रफ़तार लाइट डाइमस टीवी दिखा रहा है हर एक विधायक का रिपोर्ट का खास वीडियो सीरीज में देखी आपके विधान सबा इलाके में विकास के दावे और उन पर विपक्षियों का पलटवार साथ ही इलाके के निश्पक्ष लोगों की निश्पक्ष राय भी हर हफ़ते केवल लाइट डाइमस टीवी पर आप भी अपने विधायक के कारेकाल पर टिप्पनी करना चाहे तो हमें भेज़े अपना वीडियो ब्यासी एकसो अठान में 00003 या ब्यासी एकसो अठान में 00004